तो सेकंड फोस फेस की वोटिंग चल रही है मद्दप्रदेश में 6 सिटे तो अगर बात करें 36 गड़की तो 3 सिटे मद्दप्रदेश में रीवा सतना दमो चिकमगड होशंगाबाद और खजुराओं में वोटिंग चल रही है और इस वक्त वोटिंग प्रतिशत क्या चल रह हल एक पूलिंग बूत पर मद्दाताओं की संख्या बढ़ती जारी हाला कि कुछ ऐसी पूलिंग बूत है जहाँ पर मद्दाता नहीं पहुच रही है लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ रहा है उसके साथ ही यहाँ पर वोटिंग प्रतिशत भी बढ़ रहा है अब तक आपको बतारा है देखी नर्मदापुरम की बात कर ले हाई प्रोफाइल सीचों में शुमार 32.4 पीज़ी यहाँ पर अभी तक वोचिंग बढ़ चुकी है और जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा उसके साथ ही वोटिंग प्रतिशत भी आगे बढ़ेगा दमों की बात कर ले तो 26.8 24 प्रतिशत यहाँ पर वोचिंग अप तक हो चुकी है अभी भी मतदाता उन्हें उत्सा देखने को मिल रहा है और यह माना जा रहा है कि जैसे जैसे दिन बढ़ेगा वोटिंग प्रतिशत भी यहाँ पर बढ़ सकता है खजराहू अगली सीट यहाँ पर 28.14 प्रतिशत वोटिंग वोच चुकी है मतदाता पहुच रहा है अपने खरों से निकल रहा है वोच करने के लिए खजराहू सीट की बात करें तो यह भी वियाईपी सीट है सभी की नसरे सीट पर भी टिकी हुई है कि कौन यहाँ से इस लगाया जा रहा है कि वोचिंग प्रतिशत आगे और बढ़ेगा अगली सीट की बात करें सतना यह भी आई प्रोफाल सीटों में शुमार यहाँ पर 30.32 प्रतिशत वोचिंग अब तक हो चुकी है हाला कि मतदान करने के लिए जो मतदाता है वो अपने घरों से निकल रहा ह अभी भी बड़ी संख्या में मताधिकार का प्रयोग करने के लिए जड़ता अपने घरों से निकल रही है तो यह वोचिंग प्रतिशत हमने आपको बता दिया लेकिन आगे और भी अपडेट देंगे जैसे जैसे जो है दिन भलेगा वैसे वैसे वोचिंग प्रतिशत भी लेकिन चलिए सिधर उख करेंगे नेक्स्ट चूट्यू का ओवर चूइव बिल्कुल आप देखिए ललित की जिस तरह आप बोटों का प्रतिशत आप देख रहे हैं यह मुझे लगता है जब अभी 12 बज़रा है और 12 बज़े यानि 11 बज़े का प्रतिशत रहा होगा इसम आपके पास साइद कुछ और खबरे आ रही उस पर देखिए लेकिन मॉर्निंग में जिस आप से वोटिंग परसेंटेज दिखाईच देना चाहिए ता उतना नहीं दिया है बिल्कुल देखिए हाँ उमीदे तो की जाना चाहिए लेकिन मुझे लगता है कि अब जो बोट का प्रस्त बढ़ेगा दो फार तीन बज़े के बाद मदाता जादे से जादा घरों से काम करकर निकलेंगे क्योंकि शादियों का मौसम है और दूसी तरफ गर्मी के आप बा ही हो भीशर गर्मी का दोर है लेकिन फिर भी जो मतदाता है अपनी घरों से बहार निकल रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें अपने शेत्र का सांसर्द चुन्ना है इस बार किस पर वो भरुसा जताएंगे इस पर सभी की नस्रेची की हुई है लेकिन आप च्छतीस ग आपको बता देते हैं कि कितना वोचिंग प्रतीशत रहा है कांके सीट की बात करें तो 49.38 प्रतीशत यहां पर वोचिंग हो चुकी है और माना जा रहा है कि वोचिंग प्रतीशत में इसाफ़ा भी होगा समय के साथ राजन गाउं जो की हाई प्रोफाल सीचों में शुमार है यहां पर 32.99 प्रतीशत यानि कि जो बाकी की दो सीचे रही है उनके हिसाब से उनकी कंपेरिजन ने यहां पर कम वोचिंग हुई है लेकिन यही हम भी अपील आप से करेंगे कि जादा से जादा घरों से निकले औ आगे भी आपको पलपल का अपडेट देंगे वोटिंग प्रतिश्वत को लिकार और अभी फिलाल सीधर रूख करेंगे नेक्स स्टूडियू का ओवचिंगी लड़ा धन्यवाद प्रशन सा और आपने बताया किस तरह का वोटिंग परसेंट रहा है और आज हमार साथ जो लगाता जुने हुए दिनेश गुपता जी आपका तो स्वागत है और लगाता चर्चा आपसे जारी है लेकिन आभी वोटिंग परसेंटेज के बारे में हम चर्चा कर रहे थे क्या कहेंगे इसे क्या जिसे हम कहते हैं कि बूत मैनेजमेंट जिसको अंदर से जाकर लोगों जब एक जो आधा पन्ना परभारी जब आप बनाते हैं तो वो किवल इसलिए नहीं मनाते हैं कि आपको एक पन्ना उनको आधा पन्ना देना है तो वह तो यह उनकी जिम्यदारी है कि वो बूत तक लोगों को लेके जाएं और उसी के आधार पर आगे की रणनीटी पार्ट पार्टी उन पर वर्क करती है तो कॉंग्रेस में तो अब जो देख रहे हैं कभी भी बूट पर उतना काम नहीं करती है। इसको बोट मिलते हैं कहिना की जो कमिटेड वोटर है वो अपने आप जाता है यह भाजापा में भी होता है कमिटेड वोटर जिसको आपको ज़रूट नहीं होती तो एक तरफा मामला रहता है कि भाजापा तो इस पर वर्क कर रही है लेकिन कॉंग्रेस नहीं करती इसलिए ज प्रतिक्रियां लेंगे लेकिन इससे पहले जड़ा खजराहों चल देते हैं खजराहों से कोई बड़ी खबर आ रही है खजराहों से पंडित धीरेंद्र क्रश्म सास्त्री ने मदान किया है ग्रह ग्राम गड़ा पहुंचकर उन्हें बोट डाला है बोट देने के बाद मत शीरवाद नहीं दिया किसी को बल्कि अपील किये तस्मीर आप देखेगा इस समय नजर आ रहे हैं भगवा वस्त्र नहीं बलकि नीले कुर्टे में वहां पहुंचे हुए हैं और एक मदाता के रूप में बूट कर रहे हैं सबसे बड़ा जो पहचान होती है व्यक्ति की औ कि खज्राहो में आता है जहां वह पहुंचे है 203 गड़ा यह देखें जैहिंद बोलते हुए नजर आए यह तस्मीर है थोड़ देर पहले उन्होंने बोट किया है और बोट करने के बाद जैहिंद कहते भी नजर आ है जैहिंद तो कहना ही होगा क्योंकि हिंदुस्तान में है तो सभी को जैहिंद करना भी चाहिए जैहिंद हिंद याने हम सब का और यही बात उन्होंने कही है लेकिन कुछ कहा भी है तो सुना दीजे उन्होंने कुछ कहा है नहीं है फिलाल लेकिन लोगों को कह दिया कि जाईए मैंने तो जल्पान भी गरंड नहीं किया है आप भी जाईए घर से और यह महतुपर्ण चीज है और टालिएगा नहीं क्योंकि अक्सर हमने देखा गर्मी का बहाना बनाते हैं लोग अक्सर भी वोटिंग की और क्या कुछ का थोड़ दिर पहले ही अस्तुस राणा गाडारवाडा पहुंचे थे वह उनका ग्रह नगर है जहां उन्होंने बोट किया है और पताफ बार्ड महराना पताफ बार्ड में बोट करने के दौरान उन्होंने दिखाया भी जब बाहर आए त पर उन्होंने कुछ कहा भी है कि आप ही अपने भविश्ची नियती नीती का रखवाले हैं आप खुद ये तै करते हैं और लोग तंत्र में सबसे बड़ा अधिकार आपके पास है क्या कहा अस्तुस राणा जी ने सुन लिए मैं निश्चित रूप से कहना चाहूँगा कि आप अपने मत के अधिकार का कहीं पर भी हूँ इस्तेमाल करें उसका प्रयोक करें क्योंकि इससे आप ही आप अपने भविश्च, अपनी नियती, अपनी नीती का ही निर्मान करने वाले हैं तो हमारे बजर्गों ने यदि हमें स्वतंत्रता नाम का वर्दान दिया है तो इस स्वतंत्रता को बरकरार रखने का और इसे पुष्पित पल्वित और प्रकर करने का जो दायत्व है वो हम लोगों की उपर ही जाता है बड़ा अच्छा बोलते हैं खासकर हिंदी पर बहुत बढ़िए पकड़ और एक बार जब उनसे पूछा गया कि आप अंगरे जी में बात चल रही थी तो उन्होंने ने का मैं अंगरे जी में बात कियो करूँका आप सुनिये मेरी बात हिंदी की बात करते हैं प्रभावित करते हैं कही हो प्रूटतन से जुड़ी है बुत अच तस्वीरे आपको दिखाते हैं जिनमें आपको अलग अलग तस्वीरे दिखाए देंगे किस तरह से लोग घरों से बाहर निकले और कौन-कौन बड़े लोग है नर्मदापुरम से दर्शन सिंग चौद्री आप देख सकते हैं इनको वोट करते हुए संजय शर्मा दोनों ही प्रत्याशि भारती जनता पर्टी और ऐसक्राइब डेलिए दमोव सीट का देखिए दमों से राहूल सिंग आतेफों वोट करते वोट होए नारायन ट्रीपार्टी बीयस्पी की उम्मिद्वार सतना से हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं और बहुत कुछ नहीं भी कर सकते हैं, इनके बारे में चर्चाए हैं अब ऐसा कहा जा रहा है कि आप महुत जाले कुछ नहीं कर सकते हैं तो नहीं करने का समय वोट डालतेवे भारती जंता पार्टी के वंबिद्वार और देखिये रूपकुमारी चौधरी भारती जंता पार्टी महासमुंन स्याइश से वोट डालतेवे रूपकुमारी तो बिलकुल ये आठ तस्वीरें आप देख रहे थे जिसमें वो प्रत्यासी जो चुनाव मैदान में है चाहे नमदापुर की बात करें दमो सतना सतना ठीकमगर और उसकी महासमुंद की बात भी हम कर रहे थे लेकिन सीधी प्रतिक्रिया ले ले लेते हैं इस वक्त हमारे चरण में उसमें आसा तीत यानि जो अमीदे आप लोग ने की होगी शायद उसकी तरफ आप नहीं बढ़े मेरी भी बात हो रही थी बीडी शर्माजी की तो उन्होंने कहा कि दूसरा जो चरण होगा उसमें हम लोग भरपूर प्यास कर रहे हैं क्या ये माना जाए पिछली योग करें अपने घरों से निकलें मतदान दें और अपनी सरकार आप स्वयम चुनें अब आपकी बात में मनोजी आना चाहूंगी आपने भारती जनता पार्टी की जो ताकत है वह यही ताकत है कि भारती जनता पार्टी जनता पर फोकस करती है जनता के विकास पर फोकस कर और भार्ती जन्ता पार्टी का हर एक कारे करता जीत के लिए नहीं काम कर रहा है हर एक कारे करता जन्ता के लिए काम कर रहा है जन्ता के भविश्य के लिए काम कर रहा है अगर मैं भार्ती जन्ता पार्टी की बात करूं तो नरिंद्र मोदी जी के नित्यत्य में दस साल का इत होता है वहाँ पर जनता के प्रती जो विश्वास है वो जगरा है जनता अपने घरों से निकलेगी और हर एक कारी करता काम कर रहा है चाहे वो बूत पर काम हो चाहे हर लेवल पे अपने अपने तौर पर अपने अपने दायत्य को कारी करता निबा रहा है जनता तक यह मेसेज पहुँचा रहा है कि आपको निकलना अपने अधिकारों को इस्तमाल करना है और सरकार चुन्नी है और मोधी जी को फिर से इस बार प्रदानमंदरी के रूप में अगर देखना है अगर विकास चाहिए तो मोधी सरकार चाहिए और इसके लिए हम बिल्कुल कारियत है चलिए बीजेपी अपना काम कर रहे है ललित लेकिन कॉंग्रेस की प्रतिक्रिया आजे साहु जी से ले लेना चाहिए जी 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 आप क्या कुछ कहेंगे आपको कम वोटिंग प्रतिशत परिशान करता हुआ दिखाई दे रहा है कि कहीं नहीं वोटिंग प्रतििस сам जो है वो कम हो रहा है लेकिन हमें विश्वास एक्टी आने वाले समय में जो boaters है वो पोलिंग बूद तक पहुँचेंगे और bit कर रिखाह यहासी वह हर बार से अधिक होगा ऐसा हम मानते हैं शबसे बड़ी बात यह प्रदान मंत्री जी जो गरीमा है वो उनकी सब्दावली के चैन को लेकर के तार-तार हुई है इससे प्रदान मंत्री जी के पत की गरीमा को ठेश पहुची है उसका संबान प्रदान मंत्री जी को करना चाहिए ऐसा में निवेदन करूंगा देश की जनता लगातार देख रही है देश की जनता को आने वाले 25 साल का विजन नहीं चाहिए देश क कि यंता को चाही कि आपकञे लिखे वाइड हुट ata फोग को चोड़ करके पर लेकिदर हमाओन प्रदान Васben्त्री जी यंता पार्टी की सरकार थी केंद्र में भारती यंता पार्टी की सरकार थी नकसलवाद से निपटने के लिए जो काम पांच वर्स के हमारे सासनकाल में हुए हैं वही काम आगे बढ़ रहे हैं इससे पहले तो डॉक्टर रमन सिंग जी के कारेकाल में जिस तरीके से नकसलवा कि किस तरीके से AK-47 और LMG राइफल जो है वो जब थोती है तो अगर मंसा साभ है तो नक्सलवा समानी सुनील चौधरी जबाब दीजेगा लेकिन मेरा ये कहना है कि आप कभी बात को धर्म पर ले जाते हैं कभी आप बात को आते आते आप दूसी तरफ चले जाते आरोपे आप पर अजे साहू जी का जी राम राम जैजोहार जैच्छतिजगण दीखे कांगरेस मुद्धा भीन हो चुकी है और वही उनकी जो बखलाहट है वो धीरे धीरे नजर आ रही है ये मुद्धो की बात तो च्छतिजगण में कभी किये नहीं एक आते हैं बोलते हैं मोधी जी का सिर्फ खोड़ना है एक कहते हैं मोधी मरेगा तो ये जिस प्रकार से जिस भाशा का प्रयोग छतिजगण में कर रहे थे इनकी बॉखलाट बिखने लगी थी और नकसलवाद पर क्या लड़ाई लड़े आप जब करते हैं और आप चले जाते हैं राजिपाल मोहदे के पास कि फर्जी बुटबेड हो गई इनके पूरों मुख्यमंत्री चोकी अभी लोगसभा का चुनाव लड़ रहे हैं राजनान गाउं से आज जंता जवाब देने निकने की साहब उन्होंने फर्जी बुटबेड कह साधिया था तुर बाद में जा करके ठीक करने की बात करते हैं ॒र्सव में यह जा करके नक्सलियों के माद में भूर्त मैं भुप iba है नक्सली जो है वो कहते थे निके खुद के लोगों के बारे में कि हमसे कुछ वादा किये थे वो पूरा नहीं कर रहे हमारी सरकार है काहे को टार्गेट की लिंग करते थे अब नक्सलवाद के खिलाप निर्णायक लड़ाई चलिए चलिए सर बंदूग का जबाब बंदूग से आप कह रहा है कि जिस भासा में बात होगी उसी बासा में जबाब दे रहा है लोटिंगे आपकी तरह लेकिन आप देखिए चुनाओं से पहले ललित किस तरह मुद्दे बदल गए जब प्रथम चरण के हम बात कर रहे थे तो मुद्दे कुछ अलग रहा करते थे लेकिन जैसे जैसे चुनाओ यानि अन्य जो यह कहा जाए कि चरण भी बदल रहे हैं उन चरणों में मुद्द विछे बदले जी प्रसंथ सरा ऑब कर शुकृया मरुची तो देखिए किसी भी चुनाओं में मुद्दी काफी ज्यादा मेहतपूर होते हैं और मुद्दे के दम पर ही पाठिया चुनाव लड़ती है लेकिन इस बार के चुनाओं में काफी जादा ये मैं पूर मुद्द दूसरे चरण दें बदल गया ओधे कम शुन में विषृ्वा बदले अमें देखा पहले चरण में कुछ और मुद्दे थे यह जो मुद्दे भ divis H20 क diplodal है। सब्सक्रें के पहले ने देखा का ओना तार वी म zuड़े जिक्र किया लेकिन अचानक देखा पाद भी बीजेपी ने यहाँ पर रणी नीती अपनी बदल ली है तो दूसरे चरणन में कैसे मुद्दे बदले यहाँ आपको बतारे पहले चरणन में हमें देखा मोधी की गैरेंची भारत की आर्थिव्यवस्ता यह मुद्दे रहे थे लेकिन अब अचानक से मुद्दे बदल गए पहले चरण में कम बतदान इसके पीचे की एक बड़ी वजा हो सकती है क्योंकि कुछ ऐसी सीचे रही मध्यप्रदेश की जहां कम वोचिंग हुई इसके वज़े से शायद यहाँ पर बदला हुआ हुआ होगा भार्षणों में लेकिन पहले चरण के बड़े मु यानि कि भारत को कैसे तीसी आर्थिव्यवस्ता बनाया जा इस पर फोकस था और मंच से लगातार इसी तरीके के भाषण बीजेपी ने ता प्रधार मंत्री नरीन मुदी भी खुद दे रहे थे राम मंदर का निर्मार ये बड़ा मुद्दा था जो कि बीजेपी ने खूब मंचों से भी का कि हमने राम मंदर बनाया और इसी के इर्धिद पूरा चुनाव लड़ा जा रहा थे लेकिन दूसरे चरण के बड़े मुद्दे क्या अचानक से मुद्दे बदल गए संपत्त का एकस रे जो कि लगातार बीजेपी ये मुद्दा उछा रही है कॉंग्रेस को खे रहा इस पूरे मुद्दे को लेकर प्यम मुद्दी मंच से भाश्ट दे रहा है इस मुद्दन को लेकर विरासत की संपत्ति पर टेक्स यानी की इन्हेरिटेंस टेक्स जो है इस पर लग कि इन मुद्दों का असर क्या जनता पर पढ़ता है पाठिया और कैसे आगे बढ़ती है इस पर भी हम बात्चीत करेंगे आगे और भी आपको डीटियल देंगे लेकिन अभी सीधर करेंगे नेक्स स्टूडियों का ओवजी यू ललुकुल बहुत धन्यवाद आपका प्रसं दिनीजी आप भी कहते रहें पसमांदा जैसी बात कर रही थी भारती जनता पार्टी आपने जिक्र भी किया है उसका लेकिन हम देख रहे हैं दीरे दीरे करकर चीज़ें अब दूसी तरफ जा रही और वही मुद्दे अमूमन जो हर लोग सभा या विधान सभा की पसमांदा बिधान सभा चुनाओं के समय हम देख रहे थे वह भाजापा अपने फेवर में करने की कोशिश कर रही थी आज भी वह पसमांदा को अपने साथ जोने की बात नहीं कर रही है आज मुसल्मानों का जिक्र का एक समू के तौर पर हो रहा है और जो बात हो रही है की हो रही है उस पर बहुत सारे सवाल उट रहे हैं कि जो पसमांदा है उनके रिजर्वेशन का विशह आया करना टक का विशह आया बहुत सारे बिधान सभा चुनाओं में इनका फेवर कर रही थी वह उनके खड़ी हो गई तो यह बोटर समझता है जो जिसके लिए आप ब बदलता अपने आपको और एक जो जिस तरह से पूरा एक मामला होता है कि भारती जनता पार्टी अलब संक्यकों के इत में बात नहीं करती यह मामला तो जब पसमांदा का था तब भी यह आई थी कि मोडी जी मास्टर स्टोक उनका यह है पसमांदा को अपने साथ जोड़ रहे हैं तीन तलाग के मास्टर से पसमांदा तो यह बात कर रहे हैं और ऐसे बहुत सारे मुद्दे होते हैं जिन पर क्योंकि एक दिन में यह चुनाओं में लोग अपना माइंड सैट नहीं करते हैं एदी 22 जनवरी को राम मंदिर का लोकार्पन होता है महाफराण प्रिश होती है तो देश का माइंड बनता है कि उसको अब क्या करना है चुनाओं में इस पर कितना रिस्पोंस करना है वो चलते चलते लिए आप अपरेल में जब सेकिंड फेज का चुना हो रहा है आप किसी नए मुद्दे के साथ जा रहे हैं तो बो भी यह समझ रही है कि आपने हम याद है हम उसको कवर भी करने थे लेकिन जैसे जैसे चुनाओं आते हैं तो फिर वो चीज़ें दूसरी हो आप कहते हैं वो कहते कि तुष्टी करन की राजनीती तो आप करते हैं मनोजी मैं बहुत सम्मान पूर्वा कहना चाहूंगी दिने जी ने जो बात रखी है कि स्टैंड बदल रहे हैं देखिए भारती जन्ता पार्टी का स्टैंड बदला नहीं है भारती जन्ता पार्टी सबके साथ और सबके विकास में विश्वास रखने वाली पार्टी है औ और इस तरह विभाजन की जो रणनीती के साथ कॉंग्रिस आई है, ये जनता को विभाजित कर रही है, ये जनता के मन को भ्रमित कर रही है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी जी के अगर मैं बात करूँ और भारती जनता पार्टी के अगर मैं बात करूँ, तो जितनी हि योजना हो चाहिन सब्सक्रा ला उझार कि अपैने होगे ञ biblical ऐसे एक अरन बनीमिल मस्टा सर्ट आल जा रहा है ये Congress जो राहूल गांदी जी के बयान आये थे कि हम संपत्ती लेकर जो गरीबों की है जो S.E.S.T. वर्ग की है संपत्ती लेकर हम बाट देंगे एक Minority Group में इस बयान को खंडन किया जा रहा है आपने दो-तिन बयानों को एक साथ किया सेम पित्रुदा ने कुछ कहा इनों ने कुछ कहा फिर आप मनमौन सिंग के बयान को भी जोड़ कर उसके साथ जोड़ रही थी बस ये भार्ती जंता पार्टी ये दर्शाना चाहती है कि भार्ती जंता पार्टी के लिए हर समुदाए बराबर है कॉंग्रिस की तरह तुष्टी करन की राजनी थी भार्ती जंता पार्टी नहीं करेगी भार्ती जंता पार्टी के लिए आप बताए ट्रिबल तलाग जैसा जो मुद्धा था किस सरकार ने उठाया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने उठाया कश्मीर के अगर मैं बात करो 370 किस ने हटाया प्रजानमंत्री करिंद्र मोधी जी ने हटाया कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच में बीच में बीच में कड़ा मुकाबला है सतना लोगसभा सीट के लिए देखे मदान जा रहे हैं मदान करने के लिए बीजेपी प्रत्याशी गणेश सिंग ने मदान किया वो तस्वीर भी आपको दिखाएंगे कॉंग्रेस प्रत्याशी सिदार्त कुश्वाना भी वोट डाला है तो साथी साथ बीच पी की जो प्रत्याशी नारायन त्रिपाठी उन्होंने भी वोट डाला है तिनों ही प्रत्याशियों ने अपनी अपनी जीत का दावा भी करती है वोट डालने के साथ साथ तस्वीरे आपको दिखा रहे और तस्वीरों के साथ-साथ उन्होंने दावा किया है वो भी बताएंगे सतना में त्रिकोर्ण यह मुकाबला देखा जा रहा है मनुजी देखिए जिसके हम चर्चा कर रहे थे लेकिन उससे पहले सुनते क्या कुछ कहा है उन्होंने जोजार चोविस के लोक्षवा के चुनाओं में भारती जनता पार्टी और हमारे प्रधान मुद्धी जी का जो मुद्धा है वो विक्षित भारत बनाने का है सबका साथ सबका विकास मुद्धी जी ने जो कहा था जमीन पर उतार दिया आज जनता का इसलिए विश्वास मुद्धी जी के साथ जुड़ा है भारी उत्साय के साथ देश की जनता मुद्धी जी को अपना सवर्थन दे रही है और आम आदमी का विश्वास सब जुड़ गया है कि अब देश को आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता इसलिए इस चुनाव में मजबूत हाथों में देश सौंपने की तैयारी जंदा निकल लिया है और वो है मोदी जी के पक्षिव आज सतना की जंदा ने चुनाव लड़ा है जिस तरीके से पिछले चुनाव लग परिष्टियों को बदलने के लिए जंदा चुनाव लड़ रही है और परड़ाम 2023 के विदान सभा चुनाव में जो 17 विदान सभा में परड़ाम आया था वही परड़ाम पूरों संस्थी छेत्र का फिर से आएगा चले सिद्धार्त कुश्वाहा और दूसी तरफ हम गड़े सिंग दोनों को सुन रहे थे दोनों के अपने अपने दाबे हैं एक सबका साथ सबका विकास की बात कर रहे थे दूसी तरफ सिद्धार्त कुश्वाहा जो कह रहे थे कि किस तरह ठगा गाया है जंता को जंता बाकि जब चुनाव हुए तो सिधार्त कुस्वा ने गड़ेश सिंग को चुनाव हरा दिया और वो विधायक बनने में काम्याव हो गए भारती जनता पार्टी ने फिर गड़ेश सिंग पर विश्वास किया यहां से नारन त्रिपार्टी भी लेकिन यहां के मुद्दे और क सामने एक साल के बाद विधान सबाशनाव में रहे बीजेपी कंग्रेस्ट के प्राद्षी विधान सबाचनाव में मुकाबरा देखने को मिला था उसके अलावा देखिया विधान सब्स त queste के सिद्धारिक चुशुव को जीत मिली थी उस वक्ता, लेकन आप देखिये पाला बदलता में हार के बाद भी वीजेपी ने गणरेश सिंग को मौका दिया है नारायन तिरिपाठी की 엔ट्री के बाद मुकाबला दिलचस्प हो गया है नारायंट तिरपाठी के एंटरी के बाद अब ये तरिकौणी यह मुकाबला जिसको हम कह सकते है और नायंते पार्टी वहीं से लगा सकते हैं पर लोक सभा का चुना बहुत अलग मुद्धों पर होता है यहां की राजनीती अलग है विधान सभा में यह सब दिखाई देता है तो लगता नहीं लेकिन जाती गत समीकरन खासकर जब हम बिंद की बात करते हैं रीवा की बात कर हैं तो वहां यह साफ तोर पर दिखाई देता है कितना असर चोड़ेंगे यह समझ आएगा लेकिन निश्चित रूप से मुकाबला तो माना ही जाए लाकि इस बार गणेश विसरजन का नारा नहीं है बहुत सारी चीज़ें बदलती भी दिखाई दे रही हैं ब्रामन ठाक की तरफ हम बढ़ लेते हैं और यह खबर गरियाबंद से आ रही है गरियाबंद से बड़ी खबर है इस बख पहले इस पर नजर डाल लेते हैं कैम्प में जवान ने खुदकुची की है सर्विस राइफल से खुद को गोली मारी है प्रात्मिक इसकुल बबन में रुकाता जवान पीपर चेड़ी थाना चेत्र के कुडेरा दादर की गटना है 34 वे बटालियन की एक कमपनी में पदस्त था जवान यहां तो कैम्प में जवान ने खुदकुची कर ली गरियाबन से खबर आ रही है दुखत खबर है सर्विस राइफल थी उनके पास उसी से उन्हें ने खुद को गोली मार ली और यह भी बता दे कि प्रात्मिक स्कुल में जवान रुके वे थे पीपर चेड़ी यह नाम है पीपर चेड़ी धानक शेतर के कुडेरा दादर की यह घटना बताय जा रही है और 34 भी बटालियन की एक कमपनी में यह जवान पदस थे बिलकुल और बड़ी खबर है आपको मैं याद दिला दू कि यह अकेली घटना नहीं है आज एक और घटना घटित होई है 36 गड़ में ही वहाँ जवान की गलती से फायर हो गया जब वो अपनी बंदूग यानि हत्यार साफ कर रहे थे और उस दोरान एक व्यक्ति की उसमें दूसरी यह जो घटना सामने आ रही है यह कहा जा रहा है तो कुल मिलाकर दो घटना घटित हुई है एक मैं जवान ने अपने आपको गोली मार लिया है और दूसरी की रितेस इसबक जो टए हमारे संबादा था उनसे बात कर लेते हैं रितेस किस तरह कि घटना है क्यों गो जहां आइस्थाइब उस्ते जोग नाय गए था और मतायां के दोरानी यह ज़तना गटित हुआ जहां जवाने कुछ के सरी साइफर्स दब में आपको बोली मार्थी पुरीमार करा अस्या करिया है अपी बश्ता है जारा है कि चिनाव देटी में जवान यहां पहुंचे जवान पुलिसित मामले की पुरी जाथ है कुछी हुए चलिए बहुत धन्यवाद आपका आप हमरे साथ जुड़े एक खबरती गरिया बन से जहां एक जवान ने अपने आपको गोली माली खुदकुशी की है अब पूरे मामले की जात की जा रही चौतीस वी बटालियन ए देवती कर्मा है उनकी निवाज पर जो जवान सेनात था एक उससे गोली चली है और दूसरी गोली की जो घटना है वो यह नजा आई उसमें बीजेपी कारकरता और एसपी के बीच विबात की खबरे भी है जरा उसको भी हम देखेंगे लेकिन यह दो तस्विरें आप था पर जा है जरी एक्सीडेंटल घटना घटित हुई है चले एक और कबरदा की तरफ चलिंगे और कबरदा से क्या खबर है कलए लेक। उनकी अपनी कुछ जिम्मेधारिया रेती हैं उसको लेकर वो शायद पोका टूकी करती है उससी बात को लेकर आपको दिखा रहे हैं सुन लेते हैं जरा क्या बोल रहे हैं आप देख रहे ते किस तरह बिबाद की इस्तिती वहां निर्मित हो गई जब यह कहा जा रहा है कि बीजेपी के कायर करता गंचा डाल कर वहां पहुँच जाते हैं जो भगवा होता है और उसी को लेकर विबात कड़ा हो गया और बंसल न्यूज पर भी कुछ बोली है रूप कुमारी चौधरी दस्पीरे आप देखिएगा रूप कुमारी चौधरी है रुप कोर्वारी चौधरी को इस बार फिर भारती जनता पारटी ने मोका दिया है मैदान में उता रहा है क्या कहना है उनका? हमारे संबताता ने बात किये, उनले लोगों में बहुत उक्सा है, मैंने भी अपना मजदान किया, लोगों से भी आगरा करती निविधन करती हूं कि आप सभी अधिक से अधिक संख्या में राज्टा के हितने मजदान करें, और भार्ती जंता पार्टी के पुरी तरह से माहौ है लोग भारती जनता पार्टी वरुसा कर रहे हैं देश के अपर रहुता है तो निसी जोसे एधिखासिक मतफ़ी है तुना में हमको जीतने नहीं चलिए तो वह बोल रही थी मद्दान करने के लिए अपील कर रही थी भारती जनता पार्टी के प्रत्या प्रत्यासी है जाहर है अपने पक्ष में आपील करेंगी लेकिन वह यह कहा रही थी जादे से ज्यादा लोग घरों से निकले और बूट करें बूट किसको करना पॉइंट किलियर है क्योंकि वह खुद प्रत्यासी है लेकिन एक खबर और आपको दिखाते हैं अलग-अलग पार्टी की भोट पारिटी का अपने परिवार के साथ बहां पहुंची थी और महीला मूर्चा की अध्यक्षा भी ये तो दोनों जिम्मेदारी इनके पास वोट करने बहां पहुंची है और वोट करने के दौरान की ये तस्वीर है लेकिन उन्होंने क्या कहा है ये भी जरा सुनिएगा देखे कुछ तस्वीरे बड़ी दिल्चस्प होती हैं जो तमाम बड़े नेता हैं वो आ रहे हैं वोट करने के लिए और वो कई लोगों को ये कहते वे भी सुनाने देते हैं अप्ली करते वे दिखाई देते हैं और देखिए का माया नारोलिया ने क्या कहा, सुन लेते हैं, माया नारोलिया है, राज्य सबातस्त, परदस्ची, जे, उशिंगाबाद छेतर में बहुत अच्छी तस्वीरे हैं, जिसमें आप देखेंगे कि जो दूले राजा हैं, जो सच धचकर, मतदान केंदर पर, मतदान करनी के लिए प बारात लेके जाने वाले हैं, बारात आपकी वेट कर रही हैं, लेकिन आप यहां पर मतदान करने पहुंचेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे सब का भी वक्त रहता है और लेकिन आप यहां पर टाइम निकाल कर पहुंचें सिर्फ इसी वजह सी कि लोग जागरुक और बोट दें तो इसकी बस सीधा आप अपनी दुलहनिया को लेने के लिए जारें वो निकल गये अपने पूरी परिवार के साथ मतदान करने के लिए पूँनी और उनने अपने अपने मताधिकार का प्रियोग किया है इस शीतर में आपने मतदान अपनी मताधी करके प्रयोग किया लोगों से कितनी उमीद है आपको नजर आ रही है उनके आश्रवाद को लीकर प्रत्याशियों को जनता का आश्रवाद में लेगा मैं आज बोट डालने अपने पूरे परिवार के साथ नए मतदाता के साथ और दूले राजा के साथ और भारती जनता पार्टी के तमाम मतदाता बंदों के साथ यहां पर वोट डालने आई हूं मैंने अपने मत का उपयोग किया मैंने भारत माता के लिए राश निर्मान के ल कोई भी ऐसी समस्या नहीं है क्योंकि हमारा यह चेत्र जो उपनगर है यह चभू मुखी सुविधाओं से परिपूर्ण है और आने वाले समय में निश्चित रूस से सरकार के मात्यम से और अच्छे काम होंगे और यह संसदी चेत्र भाजपा का गड़ रहा यहां हमेसा बात पर जीती है वीडियो जनरलिस्ट मकरन के साथ रहा है चलिए आप देख रहे थे माया नारुलिया से बात कर रहे थे और इस बीच में जो दिखाई दे रही ती तस्वीर है वह वहां की बिधायक सीता संट शर्मा भी नजर आ रहे थी उनसे बात कियो तो वह भी हम आपको द प्रेक्शन यह रह गया था कि लगातार जो है मुद्दे क्या कॉंग्रेस खुदी देने की कुशिश कर रही है यह कहा कहा है सेम पे तुरुदा ने खुदी कि उनके बयान को तोड मरोड कर पेश किया गया और दूसरे बयानों के साथ जोड के कुछ औरी रंग दे दिया है प्रदान बंतरी जी इस तरीके से सभाओं में खड़े होकर क जूट बोलेंगे इसको भी डेस की जनता देख रही है इसने कभी मंगल सुद्र का संवान किया ही नहीं वो वेक्तिया की भरती जंता पईटी का एक भी काडर करता नहीं है यह दरसा आए कि भारती क्या सब्सक्राइब नी हो गई है और आज जो लोगने हैं मद्दान करने वह इस देश में परिवर्तन केलिए मद्दान करने जा रहे हैą इस देश में परिवर्तन करने के बाद इस देश की जो साधगी है इस देश की जो सुन्दर्ता है जहाँ पर सारे धर्म के लोग एक साथ मिल करके रहते हैं किसी के बीच में नफरत ना हो इसके लिए आज मद्दान हो रहा है आद देखिएगा जब मत पेटियां खुलेंगी सुनील चौदरी जी कोई मुद्दे नहीं चलेंगे वो कह रहे हैं कि परिवर्तन की बयार है आप बले दाबे करते रहे हैं लेकिन जनता कॉंग्रेस के दावों पर जादे ध्यान देगी ऐसा उनका कहना है अलाकि लोक सभा का चुनाओ है जाहर है आप भी अपनी बात कहें देगे चतिसगड़ में तो कॉंग्रेस शुन्य पर आउट होने वाली है ये बात शरत प्रतिशत मान करके चलिए एक सीट यह नहीं जीतेंगे जब बड़ा इनके पास पहुमत था अड़शट सीट जीत कर काया थे तो दो से जादा नहीं जीत पाया जो इनका सबसे बड़ मैं पूछणा चाहता हूं इनको गांधी परिवार को या कांग्रेस को केवल गांधी परिवार का मंगल सुत्र क्यों दिखता है अरे सेना के जवान अपना शोरिका प्रधर्शन करते हुए अपने अशहीद हो जाते हैं पूरे तेश में देखा है कि बहुत सारे लोगों के मंगल सुत्र ने चावर हुए पर इनको गांधी परिवार का दिखेगा ये नकसलियों को शहीद बताने वाले लोग ये इस प्रकार की बाते करते हैं शर्मनाग बात करते हैं ये देश की बात कभी नी करेंगे जब करेंगे एक परिवार की बात करेंगे एक गांधी परिवार जाकर चरड़ों में अर्थी थोने की बात करेंगे, मैं इस पर शुरूट से पूछना चाहता हूँ, भारती जनता अपारिटी के, अभी आप देखेंगे, छोटा सा कारेकाल हमको चत्तिसगड़ में अभी मिला है, कुछ महीने, चार महीने की सरकार है, हमने जो बोधी की गार बोली जी आप भी बोली जे कारण की बीकिन के सायर कारते हैं, जो डोटते हैं, लोटते हैं, चातिसगड़ की तरफ अभी बात परिभरतन हुआ है, अब देखेंगे, प्रदाहन मंत्री का कुछ जादे रुख हुआ, मध्य बधिदेश की तरफ, क्या मध्य बधिदेश से पहले दोर के जो मध्दान काम हुआ जिसका हम जिक्र करते हैं कुछ चिंताएं बड़ी है जिसके कारणा आज आपने हमेशा सुना होगा MP के मन में मोधी और मोधी के मन में MP यह साक्षाध होता हुआ दिख रहा है जड़ा सुन लेते अमिशा गुना पहुंच गया है और क्या बोल रहे है सीधा गुना का बच्चा बच्चा कस्मीर के लिए जान देने के लिए तयार है जान देने के लिए बाई और बेनों मुझे बताओ कस्मीर से धारा 370 जानी चाहिए थी या नहीं जानी चाहिए थी अरे जोर से बोलो जानी चाहिए थी या नहीं जानी आतंक वाज समाप्त होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए। सत्तर सत्तर साल तत कॉंग्रेश पार्टी धारा 370 को अपने अनुरोस बच्चे की तरह गोदी में खिलाती रही मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को एक जटके में 370 को समाप्त है। भाई और बेनो राहूल बाबा मुझे डराते थे कि 370 मत अठाओ खून की नदिया बह जाएगी। अरे राहूल बाबा एक कॉंग्रेश की सरकार नहीं है नरेंद्र मोदी की सरकार है। पांस साल हो गए खून की नदिया छोड़ो कंकर चलाने की हिम्मत नहीं है कंकर चलाने की। भाई और बेनो मोदी जी ने इस देश से आतंकवाद और नकसलवाद को समाप्त किया है। हमारे मध्यप्रदेश को नकसलवाद से मुक्त करने का काम देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। और भाई और बेनों मुझे बताओ जरा मन से बताना भई अयोध्या में राम मंदरी बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोर से बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था सत्तर सत्तर साल तत एक कॉंग्रेस पाटी राम मंदिर के मुद्दे को अटकाती रही लटकाती रही भटकाती रही और मोदी जी को आपने दूसरी बार प्रदान मंद्री बनाया एक पांच साल में ही केश भी जीता भुमी पुजन भी किया और प्राण प्रतिष्टा करकर जय स्री राम कर देखें भाई और बैनो और एक कॉंग्रेस पाटी देखें सोनिया जी राहूल जी उनको निमंत्रन मिला मगर राम लल्ला के प्राण प्रतिष्टा में जाने की फुर्सत नहीं है हमारे मोहन जी को निमंत्रन मिला मोहन यादव जी पूरी कैबिनेट लेकर रामलल्ला का दर्शन करने पहुंचे और जिस दिन प्राण प्रतिष्टा होती थी उस दिन मोहन जी ओरचा के राजदरबार में प्रणाम करने के लिए पहुंचे भाई और बेनो एक कॉंग्रेस पार्टी इनका घोशना पत्र सुनि कि द्राण से पढ़ियेंका उन्होंने कहा है हम पर्सनल लो को फीर से लागू करएं मुझे बताओ भाई और बेनो पर्सनल लो से नका क्या कहना है मुस्लिम पर्सनल लौ लाना चाहते ये देश में सरिया से देश चल सकता है क्या जोड से बोलो चल सकता है त्रिपल तलाग फिर से लाना है अरे राहूल बाबा आपको तुरुष्टी करन के लिए जो करना है वो कर दो मैं बताता हूँ जब तक भारतिय जनता पार्टी है हम पर्सनल लौ को नहीं आने देंगे ये देश यूसीसी से चलेगा समान नागरिक सहिदा से चलेगा ये हमारा सम्विदान का स्पिरीट है हमने उत्राखन में यूसीसी लाया है और हमारा ये वादा है मोदी जी का करती है देश भर में हम यूसीसी को लागू करेंगे देश भर में करेंगे भाई और बेनो मोदी जी ने नई संसत बनाई मोदी जी ने कर्तव्यपत बनाया और मोदी जी ने चंद्रमा के दक्सिन धुरू पर सारे संसार में पहली बार हमारे चंद्रयान को उतार कर सीवशक पॉइंट बनाने का काम किया है, मोदी जी ने इस देश के विकास में सबसी पहली प्राइविटी सबसे पहला अधिकार मुसलमानों का है, माइनोरिटी का है, भाई और बैनों, कॉंग्रेस की मनसा हम नहीं बराने देंगे मैं आज गुना की धर्ति पर कह कर जाता हूँ, इस देश के संस्याधन पर सबसे पहला हक गरीब का है, दलीद का है, OBC का है और हमारे आदिवासी भाईयों का है, इसको कोई चुटलाने से, एक कॉंग्रेस पार्टी, OBC विरोधी पार्टी रही काका साहिब कलेलकर कमिशन का रिपोर्ट सालों तक दबा कर रखा, मंडल कमिशन का रिपोर्ट सालों तक दबा कर रखा केंद्र की संस्थाओं में, OBC को रिजर्वेशन नहीं दिया, OBC आयोग नहीं बनाया मोदी जी ने OBC आयोग बनाकर फीचडा वर्क को समवेधानिक सनमान देने का काम, नरेंद्र मोदी जी ने किया नीट की परिक्साओं में, मेडिकल के दाखरों में और बाकी सारे केंद्रिय संस्थानों में 27, 38 आरक्षन, OBC को देने का काम, नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बेनों, सिंध्या माराज, यहां से भारतिय जन्ता पार्टी के प्रक्त्यासी है, हम सब में, हम सब में, विकास में सबसे समर्पित अगर कोई व्यक्ति है, तो घुनावालों आपका है माहराज विकास को सबसे ज्यादा समर्पित सिंध्या परिवार ने इस सेत्र का जतन अपने बच्चों से ज्यादा लालन पालन के साथ किया है भारतिय जन्ता पार्टी की और केंडर की मद्देश सरकार ने और मोदी जी की सरकार ने 260 करोड के खर्चे से नेशनल हाईवे कुरवाई मुंगावली चंदेरी का निर्मान किया 112 करोड घुना में नगरपालिका में आवास योधना में लगाए 45 करोड एरपोर्ट बनाने में लगाए 83 करोड स्वास्त केंडरों के लिए लगाए 560 करोड जन्देरी माइक्रो इरिगेशन प्रोजेक्ट में लगाए 90 करोड मलहारगर माइक्रो इरिगेशन प्रोजेक्ट में लगाए और 100 करोड से 3000 हेक्टर ग्वाल्टोरियम मिडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट को भी मनजूर करने का काम किया भाई और बेनो 90 करोड से 2800 हेक्टर पनहेटी मिडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट बनाया माधवराव सिंधिया सिंचाई योधना को छे बाग बैराज निर्मन किया 64000 मिलियन गन मिटर जलका बंडारन किया पार्वति काली सिंग चंबल लिंक परियोधना से हमेशा के लिए यहां से सूखा विदाय हो जाएगा भाई और बैनों हमने धेर सारी उपलब दिया प्राप्त की है मैं आज कह कर जाता हूं सिंधिया जी पर मोदी जी का वरस्त है एक बार इनके सनमान के जितनी लीड से जिताए एक सेत्र को हम आगे बढ़ाना चाहते हैं भाई और बैनों मुझे बताओ राजा साब को प्रचंड मार्जिन से जिताओगे क्या जड़ा जोर से बोलो जिताओगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाओगे मध्यप्रदेश की 29 की 29 सिटे जिताओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी भीचे और प्रचंदा वाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की वन दे वन दे जै स्री राम जै जै स्री राम चलिए हमिशा बोल रहे थे इस वक्त गुना से जो बड़ी बात है उन्होंने कही है सतर साल तक कांग्रेस राम मंदिर के मुद्दो को अटकाती रही ऐसा उनका कहना है रामलला की प्रांट पितिश्टा में जाने की बात कांग्रेस कभी फुरसत नहीं मिली वो बात भी नहीं किया है उन्होंने कहा क्या सर्या के आधार पर बहुर्त कॉंग्रेस इस देश को चलाना चाहते है राहूल गांदी चलाना चाहते है OVC आयोग बनाय जाएगा जैसा उन्होंने का मोदी जी ने इस बात को आगे बढ़ाया है और PM मोदी ने MP को नकसलवास से मुक्त किया है तो ये कुछ दस बात है थी जो अमिश शाहर ने अपने उसमें कही है लेकिन इसके अलाबा बड़ा हमला था उनका राहूल गांधी पर और कॉंग्रेस पर